क्या होगा बोले कल्यों में इंटर कास्ट मेरिज होगी और इंटर कास्ट मेरिज को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा कानून भी बनी गए आप बच्चों को कुछ नहीं कह सकते लेकिन भारतिय संसकारों के अनुसार अगर इस पर चर्चा की जाए तो इस इंटर कास्ट मेरिज को उचित नहीं माना गया आज जो चीजें हो रही है कि अपनी ही मर्जी के मताबिक हम करेंगे जो हमें करना है और करते भी हैं लोग उन्हें रोक भी नहीं सकते राइट भी नहीं अधिकार भी नहीं है कैसे रोकेंगे आप आपे क्या राइट है जो आप रोक लेंगे किसी को हम भी नहीं रोक रहें किसी को रोक नहीं रहें लेकिन इंटरकास्ट मेरेज से उत्पन हुई संतान अपने मावाब को अपने पित्रों को जल नहीं दे पाएगे तरपन नहीं कर सकेगे उससे पित्र तरप्त नहीं होएंगे जो इंटरकास्ट मेरेज करते हैं युबाओं से मेरा निवेदन है आग्रे है हम मनुष्य से बनकर आए हैं पसू नहीं और मनुष्य की योनी में जब जन्म लिया उसी समय हमारे उपर बहुत responsibility हो गई थी जिन माबाप के गर में हमारा जन्म हुआ है उन माबाप की ही नहीं बलकि उनसे पूर्व जो पित्र हैं उनकी भी जिम्मेदारी हमारे उपर है हमारा एक आचरण उन पित्रों को नरक में ढखका मार सकता है और हमारा सतुगुन हमारे उन पित्रों को भगवान क के धाम तक पहुंचा सकता है जैसे ट्रेन के इंजन के पीछी तमाम डिब्बे होते हैं और यात्री अपनी मंजिल तक पहुंचाते हैं चलता तो अकिला इंजन नहीं है डिब्बे नहीं चलते हैं इंजन नहीं चलता है लेकिन इंजन का सहारा लेकर डिब्बे भी अपनी म idea इस समय अगर हम जिन्दा हैं तो हम इंजन है और हमारे जो पित्र गण है वो डिबे के रूप में हैं हमारे सत कर्म और बुरे कर्मों का असर इंजन जेधर जाएगा डिबे उधर जाएंगे तो जो कर्म हम करेंगे उसका reaction उसका फल हमारे पित्रों को जेलना पड़ेगा इसलिए intercast marriage हमारे यहां allowing है हमारे भी संस्कृति में नहीं है अब कोई कर रहा है या करते हैं या कर ली है या कर चुके हैं या अगे करेंगे हमारे यहां वो तालबानी नयाय तो है नहीं कि तुमने ऐसा किया हम खड़ उठा लेंगा ऐसा कुछ नहीं है यह तो आप जो चाहे करें लेकिन मैं जो सिध्धन तो बता रहा हूँ वो आपके धर्म के अनुसार बता रहा हूँ जो संस्कृति है उसके अनुसार बता रहा हूँ कि कल्योगों में मन मानी साधियां लोग करेंगे अब तो चाड़-चाड़ साधि कर रहें लोग एक है तो दूसरी कर रहें दूसरी है तो तीसरी कर रहें और अब तो कई-कई कर रहें जब उसे पेस्बुक आया है तो साधियों की गिंती नहीं है बिना बताए कई-कई कर ले रहे हैं क्या करोगे उनका कि यह हमारी समस्कृती रहे हैं भगवान ने जो एक दिया है एक दी है उसी के साथ प्रेम से रहो घर का महौल अच्छा रखो